हेलो दोस्तों, autocad electrical के एक और वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग पीएलसी के कनेक्शन सीखेंगे कि हम लोग किस तरीके से अगर हमें अपने schematic drawing में पीएलसी इंसर्ट करनी हो और पीएलसी के आईओ के कनेक्शन अगर हम लोगों को दिखाने हो अपनी ड्राइंग में, हमको डिजाइन करना हो तो वो हम लोग किस तरीके से करेंगे। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा। और अगर आप लोग autocad electrical बिल्कुल बेसिक टू एडवांस में सीखना चाहते हो तो आप लोग हमारे एंड्रॉयड ऐप से autocad electrical का कोर्स ज्वाइन कर सकते हो, जहां पे आप सिर्फ 600 से 700 रुपये के आसपास में autocad का बिल्कुल basic to advance schematic plus electrical panels किस तरीके से हम लोग डिजाइन करते हैं वो आप लोग सीख सकते हो। तो सबसे पहले तो अगर आप किसी भी electrical पैनल के लिए schematic बना रहे हो या फिर किसी भी electrical पैनल के लिए electrical drawing उसकी डिजाइन करना चाहते हो तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि उस पैनल के अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट्स प्लस किस मैन्युफैक्चरर के कंपोनेंट्स आप लोग यूज़ करने वाले हो। क्योंकि यहाँ पे अगर हम लोग पीएलसी लेंगे तो हमको पता होना चाहिए कि पीएलसी का जो, जो सीपीयू है वो एसी सप्लाई पे वर्क करेगा या फिर डीसी सप्लाई के ऊपर वर्क करेगा, क्योंकि कुछ मॉड्यूल्स ऐसे होते हैं जिन पे आप डायरेक्ट एसी सप्लाई कनेक्ट कर सकते हो और वो एसी सप्लाई आप लोगों का 220 वोल्ट एसी हो सकता है, 110 वोल्ट हो सकता है, 24 वोल्ट एसी भी हो सकता है, ठीक है, या फिर 24 वोल्ट डीसी हो सकता है। तो वो डिपेंड करता है मॉड्यूल के ऊपर कि आप किस मैन्युफैक्चरर के कौन से मॉडल के ऊपर काम कर रहे हो या फिर कौन से मॉडल को आप लोग अपने पैनल में इंसर्ट करना चाहते हो। मान के चलो यहाँ पे मैं आता हूँ आइकॉन मेन्यू पे और यहाँ पे हम लोग PLC I/O पे क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे मैं फिक्स्ड यूनिट को सेलेक्ट करता हूँ। ओके, एंड यहाँ पे हम लोग क्या काम करते हैं, यहाँ पे मेरे पास दो फिक्स्ड मॉड्यूल के मैन्युफैक्चरर हैं, एक है A B, A B means Allen Bradley और दूसरा है यहाँ पे ऑटोमेशन डायरेक्ट का। ओके, तो यहाँ पे मैं ऑटोमेशन डायरेक्ट पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे कुछ मॉडल्स हैं हम लोगों के पास, जैसे कि 10 इनपुट एंड 8 आउटपुट्स। ओके, इसी तरीके से अलग-अलग आप लोगों को यहाँ पे मॉड्यूल्स मिलेंगे। मान के चलो यहाँ पे मैं एक मॉड्यूल सेलेक्ट करता हूँ एंड उसके बाद इस मॉड्यूल को मैं यहाँ पे इंसर्ट कर देता हूँ। ओके, कुछ इस तरीके से, ठीक है। एंड यहाँ पे अगर आप चाहो तो आईओ डिस्क्रिप्शन आप लोग यहाँ पे डाल सकते हो सिंपली, ठीक है, यानी कि एक्स जीरो के लिए डिस्क्रिप्शन क्या होगा, एक्स वन के लिए क्या होगा, X two, X three, X four, X five and X six, इस तरीके से जो भी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन डालना हो। इसी तरीके से आउटपुट्स के लिए भी आप लोग डाल सकते हो, जैसे कि यहाँ पे मान के चलो ये जो एक्स जीरो है हमारा, मान के चलो मैं इसमें टाइप कर देता हूँ कि ये हमारी इमरजेंसी है। ओके, एंड एक्स वन मान के चलो यहाँ पे हम लोग डाल देते हैं कि ये हाइड्रोलिक ऑन के लिए है। एंड या फिर एक काम करते हैं, इसको मान के चलो मैं डालता हूँ यहाँ पे कि ये हमारा कंट्रोल ऑन है और ये वाला जो है हमारा ये कंट्रोल ऑफ है।
ठीक है। और उसके बाद एक्स थ्री मान के चलो ये हमारा है हाइड्रोलिक ऑन, ठीक है, और एक्स फोर ये है हमारा हाइड्रोलिक ऑफ। ओके, तो इस तरीके से आप लोग डिस्क्रिप्शन ऐड कर सकते हो हर एक आईओ के लिए, चाहे वो आपका इनपुट हो या फिर चाहे आपका वो आउटपुट हो। इसी तरीके से वाई ज़ीरो को मान के चलो यहाँ पे मैं डालता हूँ कि हाइड्रोलिक ऑन, ठीक है, यानी कि वाई ज़ीरो अगर आउटपुट हमारी आएगी या फिर वाई ज़ीरो अगर हमारा वाई ज़ीरो पे अगर सप्लाई होगी पीएलसी की तो हमारी हाइड्रोलिक मोटर जो है वो ऑन हो जाएगी। ओके, तो यहाँ पे हम लोग सिंपली ओके कर देते हैं। बाकी का डिस्क्रिप्शन आप लोग खुद से ऐड कर सकते हो, मैं जस्ट आपको एक एग्जांपल के लिए यहाँ पे दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये एक्स जीरो ये इमरजेंसी हो गया, एक्स वन कंट्रोल ऑन, और उसके बाद एक्स टू वाला इनपुट जो है वो कंट्रोल ऑफ के लिए यूज़ कर रहे हैं, एक्स थ्री हाइड्रोलिक ऑन और एक्स फोर हाइड्रोलिक ऑफ। या फिर एक चीज़ और भी कर सकते हैं, यहाँ पे ऑटो मैनुअल रखना है तो आप लोग ऑटो मैनुअल भी डाल सकते हो, ठीक है, कि ऑटो मैनुअल के लिए कौन सा आयो है, वो सब चीज़ें आप लोग अपने अकॉर्डिंग जो भी आपको नीड हो उसके अकॉर्डिंग आप लोग ऐड कर सकते हो। अब ये जो मॉड्यूल है हम लोगों के पास ऑटोमेशन डायरेक्ट का, अब यहाँ पे plus twenty four volt and zero volt यानी कि minus twenty four volt means zero volt ही हुआ, तो ये यहाँ पे हमको देना पड़ेगा ट्वेंटी फोर वोल्ट डी सी। तो इसके लिए मैं एक काम करता हूँ, मैं पावर सप्लाई ले लेता हूँ, ठीक है। पावर सप्लाई आप लोगों को कहाँ मिलेगा, पावर सप्लाई आप लोगों को यहाँ पे मिलेगा, ठीक है, पावर सोर्स एंड यहाँ पे सिंगल फेस। अब देखो पावर सोर्स का क्या होता है ना, हम लोग यहाँ पे तो मैं पावर सप्लाई यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन क्योंकि पीएलसी है इसलिए हमको एक्सटर्नल पावर सप्लाई यूज़ करना पड़ेगा। पीएलसी में हम लोग करते हैं एक्सटर्नल पावर सप्लाई, वहाँ पे हम कोई रेक्टिफायर यूज़ करके ऐसा कुछ जुगाड़ नहीं करते हैं वहाँ पे हम, ठीक है। तो अगर मान के चलो सिर्फ कॉन्टैक्टर्स होता है या फिर सिर्फ आरएलसी में अगर आपका कोई पैनल डिजाइन है तो हो सकता है वहाँ पे क्या किया गया हो कि रेक्टिफायर बनाया गया हो चार डायोड्स का, या फिर रेक्टिफायर आजकल बने बनाए भी मार्केट में आ जाते हैं, ब्रिज रेक्टिफायर, हो सकता है सिर्फ ब्रिज रेक्टिफायर यूज किया गया हो एंड उसके बाद कैपेसिटर एंड 24 वोल्ट वहाँ पे सिंपली जो आपका एसी सप्लाई आ रहा है या फिर कंट्रोल ट्रांसफार्मर हो सकता है लगा रखा हो, ठीक है। कंट्रोल ट्रांसफार्मर मीन्स वहाँ पे डबल फेस 440 वोल्ट इनपुट दिया जाए जाएगा उसको एंड आउटपुट में वहाँ पे आपको अलग-अलग वोल्टेज मिलेंगी, जैसे कि 220 वोल्ट आपको मिलेगा आपके कॉन्टैक्टर्स के लिए, 24 वोल्ट मिलेगा, 42 वोल्ट के आसपास मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो कंट्रोल ट्रांसफार्मर्स होते हैं हमारे, वहाँ पे हमको, हम सेकेंडरी सप्लाई जो होती है वहाँ पे टेपिंग करके हम अलग-अलग वोल्टेज निकाल लेते हैं जो भी हम लोगों को चाहिए हो, ठीक है। या फिर जो कंट्रोल ट्रांसफार्मर होते हैं उनको आप चाहो तो मैन्युफैक्चरर से बोल करके अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बनवा भी सकते हो। तो अगर हम लोग यहाँ पे पीएलसी यूज़ कर रहे हैं या फिर कुछ इस तरीके का हमारा कोई इंपॉर्टेंट डिवाइस लगा हुआ है जो कोई मतलब बहुत इंपॉर्टेंट डिवाइस है, तो उसके लिए हम लोग इस टाइप के जो हमारे आ, हम बनाते हैं पावर सप्लाईज को, मीन्स हम रेक्टिफायर यूज़ करके या फिर कैपेसिटर यूज़ करके, तो वो सब चीज़ें हम लोग पीएलसी या फिर अदर कोई अगर हमारा इक्विपमेंट या फिर कोई डिवाइस लगा हुआ है हमारे पैनल में, तो उसके लिए हम लोग ऐसा चीज़ कुछ यूज़ नहीं करते हैं। तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे पावर सप्लाई लगाते हैं। ये अगेन मुझे इसमें एक काम करना था, मुझे इसका स्केल बढ़ाना था। ओके, तो स्केल में इसका टू कर देता हूँ, पावर सप्लाई लेते हैं हम लोग, और अब की बार मैं इस पावर सप्लाई को यहाँ पे इंसर्ट कर देता हूँ। ओके, कुछ इस तरीके से, ठीक है। एंड उसके बाद यहाँ पे मैं P W S one and यहाँ पे डिस्क्रिप्शन हम लोग डाल देते हैं कि ये हमारी पावर सप्लाई है, ठीक है। एंड मैन्युफैक्चरर वगैरह कैटलॉग नंबर कुछ चाहिए आप लोगों को तो आप लोग यहाँ पे डाल सकते हो, लुकअप के बटन पे क्लिक करो। एंड उसके बाद पावर सप्लाई मॉड्यूल यहाँ पे सीमेंस, बाकी सिक्स एम्पियर में चाहिए आपको या फिर कितने एम्पियर में चाहिए वो आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। मान के चलो मैं सीमेंस 24 वोल्ट सिक्स एम्प्स का यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड सिंपली यहाँ पे ओके करता हूँ, ठीक है। एंड उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या काम करते हैं, हम लोग यहाँ पे ओके पे क्लिक करते हैं, ओके मैप करते हैं इसको। तो यहाँ पे देखो पावर सप्लाई इसका डिस्क्रिप्शन आ गया एंड यहाँ पे ये अपना लाइन है, ये अपना यानी कि एल वन एल टू बोल लो या फिर ये लाइन वाला टर्मिनल यहाँ पे होगा, यहाँ पे न्यूट्रल होगा, ये ग्राउंड है। ओके, उसके बाद हम लोग यहाँ पे काम करेंगे, हम अपनी पीएलसी को यहाँ पे 24 वोल्ट के साथ में कनेक्ट करेंगे। और उससे पहले मैं एक काम करता हूँ, वायर लेता हूँ और उसके बाद वायर को हम लोग यहाँ पे कुछ इस तरीके से, एक वायर तो ये हो गया जहाँ पे हम लोग लाइन वायर कनेक्ट करेंगे, और एक वायर यहाँ से लेंगे हम लोग जहाँ पे हम लोग न्यूट्रल कनेक्ट करेंगे, और एक वायर लेंगे हम लोग यहाँ, यहाँ पे जहाँ पे हम लोग ग्राउंड वायर कनेक्ट करेंगे, ठीक है। जो भी हमारा अर्थ वायर जो होगा उसको हम लोग यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। और पावर सप्लाई में अर्थिंग कनेक्ट करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि पावर सप्लाई में थोड़ा बहुत लीकेज करंट जो होता है वो रहता है। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा, अगर आप लोग इंडस्ट्री में हो काम करते हो तो आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि हमारी जो पावर सप्लाई होती है उन पे अगर आप लोग मतलब अगर वो अर्थिंग नहीं है, अगर उनकी बॉडी पे अगर आप लोग हाथ लगाओगे तो वो हल्का सा लीकेज करंट महसूस होता है वहाँ पे, ठीक है। तो इसलिए हम लोग अपने पावर सप्लाई को हमेशा ग्राउंड करके रखते हैं। अब पावर सप्लाई में करंट लीकेज क्यों होता है वो एक अलग टॉपिक है, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या काम करेंगे, हम लोग यहाँ से यानी कि जो प्लस वाला टर्मिनल है यहाँ पे हम लोग क्या काम करेंगे, इसको हम लोग कनेक्ट करेंगे अपने 24 वोल्ट के साथ में, ठीक है, कुछ इस तरीके से। एंड जो हमारा माइनस वाला टर्मिनल है इसको हम लोग कनेक्ट करेंगे यहाँ पे, ठीक है, जो कि हमारा माइनस ट्वेंटी फोर वोल्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, यानी कि ये जीरो वोल्ट है, ठीक है। माइनस ट्वेंटी फोर वोल्ट या फिर अगर कहीं पे जीरो वोल्ट लिखा हो तो आप लोग वहाँ पे कंफ्यूज मत होना। Plus twenty four volt, minus twenty four volt, minus twenty four volt, zero volt है। ओके, तो यहाँ पे इतना हम लोगों का कंप्लीट हो गया।
उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या काम कर सकते हैं, देखो ये जो आपका मॉड्यूल है ना, ये जो फिक्स मॉड्यूल जो है आपका, चाहो तो आप लोग इसको लैडर के बीच में आप लोग इसको इंसर्ट कर सकते थे, या फिर आप लोग सिंपली एक काम कर सकते हो, आप लोग यहाँ पे कुछ पुश बटन्स ले सकते हो या फिर एक सिंगल वायर यहाँ से पैरेलल में इस तरीके से ले सकते हो, कनेक्ट कर सकते हो एंड उसके बाद बीच में आप लोग पुश बटन्स ले सकते हो। मान के चलो मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, मैं एक वायर कुछ इस तरीके से यहाँ पे लेता हूँ, ठीक है, और हम लोग इसको यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है, इस वाले टर्मिनल के साथ में, ओके, कुछ इस तरीके से। उसके बाद ये जो हमारा यहाँ पे एक्स ज़ीरो है, अब इस एक्स ज़ीरो पे मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे कनेक्ट करता हूँ कुछ इस तरीके से, मतलब इस वाली वायर के साथ में हम लोग कनेक्ट कर देते हैं एक्स ज़ीरो, और उसके बाद हम लोग एक्स वन को भी कनेक्ट कर देते हैं और एक्स टू को भी मैं यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ कुछ इस तरीके से, और एक्स थ्री, ठीक है। इसी तरीके से जितने भी हम, हम लोगों के पास इनपुट्स हैं यहाँ पे, उन सभी इनपुट्स में मैं ये वायर कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। ये वायर हम लोगों का यहाँ पे एक्स्ट्रा चला गया, एक काम करते हैं हम लोग इस वायर को सिलेक्ट करते हैं, डिलीट करते हैं, ठीक है, और इसको भी सेलेक्ट करके डिलीट करेंगे। और उसके बाद हम लोग क्या काम करते हैं, यहाँ पे वायर लेते हैं और इस वाली वायर को भी हम लोग यहाँ पे इस तरीके से इंसर्ट करेंगे और इसको भी हम लोग यहाँ पे इंसर्ट करेंगे। उसके बाद अभी देखो कॉमन को हम लोगों ने नहीं करना है, ठीक है, कॉमन क्योंकि वो डिपेंड करता है, देखो आप सोर्स टाइप कनेक्शन कर रहे हो या फिर सिंक टाइप कनेक्शन कर रहे हो, ठीक है। सोर्स सिंक क्या होता है वो एक अलग टॉपिक है, वो ऑलरेडी हम लोग यूट्यूब पे डिस्कस कर चुके हैं, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। काफ़ी सारे आप लोगों को लेक्चर्स मिल जाएंगे, मेरे चैनल पे भी मिल जाएंगे और अदर भी आप लोगों को बाकी के चैनल्स पे मिल जाएंगे, ओके। उसके बाद हम लोग क्या काम करेंगे, जो ये हमारा माइनस वाला टर्मिनल है इस पे हम लोग यहाँ पे हम ज़ीरो वोल्ट कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। कॉमन पे हम लोग यहाँ पे ज़ीरो वोल्ट कनेक्ट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये ज़ीरो वोल्ट कनेक्ट हो गया एंड उसके बाद हम लोग एक काम करते हैं, हम लोग ज़ीरो वोल्ट यहाँ पे कनेक्ट करते हैं और उसके बाद ज़ीरो वोल्ट हम लोग यहाँ पे कनेक्ट करते हैं कुछ इस तरीके से, ओके। एंड तो कॉमन हम लोगों का सारा कंप्लीट हो गया, ठीक है। उसके बाद अभी देखो यहाँ पे आप लोगों को कुछ इस तरीके से लग रहा होगा ना, बाकी जब हम लोग इसकी कलर चेंज करेंगे तो कलर चेंज करने के बाद वो सब कुछ क्लियर हो जाएगा, क्योंकि जो हमारा प्लस ट्वेंटी फोर वोल्ट है वो अलग कलर में होगा और जो हमारा यहाँ पे कॉमन वायर जो है हमारी यानी कि ज़ीरो वोल्ट वाली वो अलग कलर में होगी, तो वहाँ पे फिर कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे आराम कर सकते हैं, आइकॉन मेन्यू में आकर के हम लोग अब यहाँ पे पुश बटन ले सकते हैं। मान के चलो फर्स्ट अपना इमरजेंसी था, या फिर चलो इमरजेंसी के लिए मैं यहाँ पे एक एनसी पुश बटन ही यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मान के चलो मैं एन यहाँ पे एनसी पुश बटन को मैं यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ, ओके। और यहाँ पे हम लोग एक काम करते हैं, ओके एंड दो मिनट, यहाँ पे मैं पी बी वन डालता हूँ एंड सिंपली यहाँ पे ओके करता हूँ एंड ओके।
ठीक है। तो यहाँ पे एक एनसी पुश बटन आ गया और उसके बाद यहाँ पे अगला जो है हमारा वो कंट्रोल ऑन के लिए है, यानी कि यहाँ पे हम लोग एनओ पुश बटन यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मान के चलो मैं एनओ पुश बटन यूज़ करता हूँ। हालांकि स्पेसिंग जो है ना बीच में वो थोड़ा सा उसका इश्यू है, तो हम लोग एक काम और भी कर सकते हैं। यहाँ पे मान के चलो मैं एक काम करता हूँ, हम लोग जब आइकॉन मेन्यू में यहाँ पे आइकॉन सेलेक्ट करेंगे तो इसका स्केल हम लोग चेंज कर सकते हैं। ये एनसी और इस एनसी को मान के चलो हम लोग यहाँ पे इंसर्ट कर देते हैं कुछ इस तरीके से। और उसके बाद आइकॉन मेन्यू में आएंगे और यहाँ पे हम लोग एनओ सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे मैं एनओ यूज़ कर सकता हूँ कुछ इस तरीके से। एंड उसके बाद मान के चलो कंट्रोल ऑफ के लिए हम लोग यहाँ पे एक एनसी यूज़ करते हैं, ठीक है। मान के चलो ये एनसी मैं यहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ कंट्रोल ऑफ, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद हम लोग एक काम करते हैं, हम लोग यहाँ पे आते हैं रिले कॉन्टैक्ट्स में, या फिर अगर आप मान के चलो यहाँ पे लिमिट स्विच पे आओ, अगर आपके पास कोई लिमिट स्विच है तो मान के चलो जो हमारा हाइड्रोलिक मोटर ऑन हो रहा है वो किसी लिमिट स्विच से हो रहा है, तो हम लोग यहाँ पे एक लिमिट स्विच लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग लिमिट स्विच लगा सकते हैं जिससे कि हमारा एक हाइड्रोलिक मोटर ऑन हो रहा होगा। और हो सकता है कि किसी लिमिट स्विच से ही, किसी दूसरे लिमिट स्विच से मान के चलो आपका हाइड्रोलिक मोटर ऑफ हो रहा हो, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे एक काम करते हैं, हम लोग यहाँ पे ही एक एनसी यहाँ पे हम लोग यूज़ कर लेते हैं एंड ओके करते हैं। बाकी जो हमारे हम इनपुट्स कनेक्ट कर रहे हैं इनके लिए अगर आप कोई मान के चलो टैग या फिर डिस्क्रिप्शन अगर आप लोग देना चाहो, प्लस कैटलॉग नंबर वगैरह देना चाहो तो आप लोग दे सकते हो। फिलहाल मैं इनमें कोई भी कैटलॉग नंबर नहीं दे रहा हूँ। उसके बाद हम लोग क्या काम करते हैं, यहाँ पे वायर लेते हैं और लाइन वायर मान के चलो मैं यहाँ पे लाइन ऐड कर देता हूँ और यहाँ पे हम लोग न्यूट्रल ऐड कर देते हैं, ठीक है। लाइन और न्यूट्रल मान के चलो यहाँ पे आ गया एंड उसके बाद यहाँ पे आ गया हमारा ग्राउंड, ठीक है, कुछ इस तरीके से। उसके बाद हम लोग क्या काम करेंगे, हम लोग जो ये लाइन है लाइन को हम लोग कॉमन के साथ में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। मान के चलो यहाँ पे हम लोगों ने कॉमन के साथ में कनेक्ट कर दिया एंड इस कॉमन के साथ में भी हम लोगों ने यहाँ पे लाइन वायर कनेक्ट कर दी और यहाँ पर भी हम लोगों ने कनेक्ट कर दी, ठीक है। तो कॉमन के साथ में हम लोगों ने लाइन वायर कनेक्ट कर दी। उसके बाद जो हमारा ये आउटपुट मॉड्यूल है और आउटपुट मॉड्यूल में Y zero, Y one, Y two जितने भी हमारे आउटपुट्स हैं यहाँ पे एट आउटपुट्स हैं हम लोगों के पास, तो इन सभी आउटपुट से हमको अब लाइन ही मिलेगा, ठीक है, यानी कि फेस मिलेगा हमको, या फिर लाइन आप कह सकते हो कि लाइन वायर हमने अगर यहाँ पे कॉमन पे कनेक्ट की हुई है, अगर वाई जीरो हमारा ऑन होगा तो ये सप्लाई हमारी यहाँ से घूम के आएगी और वाई जीरो से हम लोगों को मिलेगी, ठीक है। अभी हम लोग क्या काम करते हैं, हम लोग यहाँ पे जो हमारा वाई जीरो है, मान के चलो वाई जीरो मैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। हम लोग एक काम करते हैं, मैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से, या फिर एक काम करते हैं यहाँ तक मैं इसको लेके आता हूँ। ओके, और यहाँ पे हम लोग क्या काम करते हैं, इसको न्यूट्रल के साथ में कनेक्ट कर देते हैं। ओके, और यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, ये जो हम लोगों का मान के चलो वाई सेवन है, इस वाई सेवन को मैं यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है, कुछ इस तरीके से। और उसके बाद जितनी भी हम लोगों की आउटपुट्स हैं, आउटपुट्स को हम लोग यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। ओके, कुछ इस तरीके से। और अभी आप लोग कंफ्यूज मत होना क्योंकि बीच में हम लोग लोड कनेक्ट करेंगे। ओके, अभी बीच में हम लोगों का कोई रिले हो सकता है या फिर हमारा कोई पायलट लाइट हो सकती है, इंडिकेटर्स वगैरह। ओके, तो वो सब कुछ हो जाएगा मैनेज हमारा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं। और उसके बाद हम लोग यहाँ पे काम करेंगे, हम लोग अगेन आएंगे अपना आइकॉन मेन्यू पे और उसके बाद मान के चलो फर्स्ट तो मैं पायलट लाइट ही लेता हूँ यहाँ पे, और रेड यहाँ पे हम लोग ले लेते हैं। और फर्स्ट अगर मान के चलो हमारा यहाँ पे फर्स्ट नहीं लेते, मान के चलो वाई वन को यहाँ पे मैं ले लेता हूँ कि ये हमारी एक पायलट लाइट है। ओके, तो ये पायलट लाइट आ गई हमारी। उसके बाद हम लोग आते हैं आइकॉन मेन्यू एंड उसके बाद यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ रिले, ठीक है, और यहाँ पे मैं रिले कॉइल सेलेक्ट कर लेता हूँ। और ये हमारा हाइड्रोलिक मोटर है, तो यहाँ पे हम लोग एक काम करते हैं, ये हमारा एक रिले हो गया, ठीक है। यानी कि वाई ज़ीरो जब हमारा यहाँ पे ऑन होगा तो यहाँ पे हमने क्योंकि लाइन वायर कनेक्ट कर रखी है, तो ये लाइन वायर कॉमन पे हमने लाइन वायर कनेक्ट कर रखी है, तो यहीं से हमारा लाइन सप्लाई आएगा और वाई ज़ीरो से हमको मिलेगा इस रिले में, और रिले के दूसरे वाले टर्मिनल पे हम लोगों ने न्यूट्रल ऑलरेडी कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है। तो इसी तरीके से हम लोग क्या काम कर सकते हैं, हम लोग यहाँ पे सभी टर्मिनल्स पे हम लोग जो भी हम लोगों के पास आउटपुट टर्मिनल हैं उन आउटपुट टर्मिनल्स पे हम लोग अपने जो भी हमारे लोड्स हैं उन लोड्स को हम लोग यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ पे ये जो आउटपुट है हम लोग एक काम करेंगे, ठीक है, दो मिनट, यहाँ पे हम लोग इनको कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, ये कनेक्ट हो गया। एंड अगेन आएंगे हम लोग आइकॉन मेन्यू में, रिले लेंगे यहाँ से, और ये हमारा वाई फाइव है तो यहाँ पे हम लोग ओके करेंगे। अगेन आएंगे आइकॉन मेन्यू में, रिले लेंगे और यहाँ पे वाई सिक्स पे कनेक्ट करेंगे। ओके, और यहाँ पे देखो कंपोनेंट टैग और डिस्क्रिप्शन वगैरह प्लस मैन्युफैक्चरर और reference N O N C catalogue दे सकते हो। मल्टीपल कैटलॉग ऐड करने हैं, यानी कि एक कंपोनेंट के लिए एक से ज़्यादा अगर कैटलॉग नंबर्स अगर आप लोगों को डालने हो तो आप लोग यहाँ पे मल्टीपल कैटलॉग पे क्लिक करके दे सकते हो। प्लस पिन में आप लोग यहाँ पे ए वन ए टू डाल सकते हो, ठीक है, क्योंकि अगर हमारा कोई भी रिले होता है, कॉन्टैक्टर होता है, या फिर कोई भी ऐसा कंपोनेंट जिसमें कॉइल हो और आप कॉइल पे सप्लाई दे रहे हो तो उसके टर्मिनल्स जो होते होते हैं वो ए वन और ए टू ही होते हैं। जहाँ पे कॉइल होगी वहाँ पे टर्मिनल ए वन ए टू ही होंगे। ओके, तो यहाँ पे मैं सिंपली ओके करता हूँ तो यहाँ पे देखो ये ए वन और ए टू यहाँ पे आ गया। अगेन हम लोग आएंगे आइकॉन मेन्यू में और रिले लेंगे और यहाँ पे हम लोग रिले इंसर्ट कर देंगे कुछ इस तरीके से, ठीक है।
तो ये हो गया हमारा कि हम लोगों ने रिले अपने पीएलसी के आउटपुट में एक relay board कनेक्ट कर दिया एक तरीके से। और यहाँ पे आप चाहो तो इसके बाद आप लोग एक काम और भी कर सकते हो। यहाँ पे यहाँ पे आप लोग आइकॉन मेन्यू में आओ एंड उसके बाद मोटर कंट्रोल पे आओ। मोटर कंट्रोल पे आने के बाद यहाँ पे मोटर स्टार्टर कॉइल आप लोग यूज़ कर सकते हो, ठीक है। इसके लिए एक अलग लॉजिक बनेगा। मोटर स्टार्टर आप लोग यहाँ पे ऐड कर दो एंड उसके बाद अब ये मोटर स्टार्टर जो ऑन होगा वो मान के चलो आपका सी आर, ये मान के चलो सी आर वन है, C R two, C R three, तो ये सी आर वन के एन ओ से ऑन होगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग इसके कंट्रोलिंग कर सकते हो, ओके। और अगर आप लोगों को कलर्स वगैरह चेंज करने हो, कलर चेंज कर सकते हो। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप लोग सोर्स एरो ऐड कर सकते हो। इसके लिए भी आप मतलब डेस्टिनेशन एरो यहाँ पे ऐड कर सकते हो। मान के चलो अगर आपका किसी और ड्राइंग से यहाँ पे अगर आपका वायर आ रही है तो यहाँ पे आप लोग डेस्टिनेशन एरो ऐड कर दो और दूसरी वाली जो ड्राइंग होगी आपकी वहाँ पे आपका सोर्स एरो ऐड होगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग कर सकते हो। और यहाँ पर भी आप लोग एक काम कर सकते हो, आप लोग सेम डेस्टिनेशन एरो ऐड कर सकते हो। जो इसके लिए करोगे वही सेम इसके लिए भी कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर भी आप एसी सप्लाई दे रहे हो और यहाँ पर भी आप लोग एसी सप्लाई ही दे रहे हो। बस इतना होना चाहिए कि पावर सप्लाई मान के चलो आपका 220 वोल्ट में है और पीएलसी भी आपका अगर 220 वोल्ट में है तभी आप लोग यहाँ पे कनेक्ट करोगे, ठीक है। तभी आप लोग यहाँ पे सेम सप्लाई कनेक्ट करोगे, क्योंकि हो सकता है कि आपका जो पीएलसी का आउटपुट मॉड्यूल है हो सकता है वो 110 वोल्ट एसी हो, या फिर हो सकता है वो 220 ना हो, कुछ और हो, तो उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो उसके लिए आपको पीएलसी के मॉड्यूल के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए कि आपका जो मॉड्यूल है वो किस सप्लाई को सपोर्ट करता है। एसी सप्लाई, सिर्फ एसी सप्लाई देख करके आप लोग यहाँ पे ये 220 एसी है तो यहाँ पर भी 220 एसी नहीं हो सकता। वो डिपेंड करता है कि ये मॉड्यूल किस वोल्टेज को सपोर्ट करता है या फिर कौन सी एसी सप्लाई को सपोर्ट करता है, कितने वोल्टेज को सपोर्ट करता है, ओके। तो I hope कि आप लोगों को ये समझ में आया होगा कैसे हम लोग यहाँ पे पीएलसी के कनेक्शंस कर सकते हैं। और यहाँ पे आप लोगों को एक आइडिया भी लग गया होगा कि हम लोग पीएलसी के कनेक्शन किस तरीके से करते हैं। बाकी अगर आप लोगों को कोई डाउट हो इस टॉपिक से रिलेटेड तो आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो। और अगर आप लोगों को AutoCAD Electrical बिल्कुल बेसिक टू एडवांस सीखना है तो आप लोग हमारे Android ऐप को डाउनलोड कर सकते हो या फिर हमारे WhatsApp पे आप लोग हमको मैसेज करके कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। सो, इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। Thanks for watching. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में।